नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका ओम प्रोपटेक प्राइवेट लिमिटेड के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं सोनिया चौधरी। आज की बहुत ही बड़ी खबर साथियों Film City को लेके, तो आज हम बात करेंगे आज की वीडियो में Film City की, क्योंकि बहुत सारे लोगों के कमेंट्स, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन लगातार यही आ रहे थे कि प्लीज़ कुछ Film City के बारे में बताइए, क्योंकि इसकी जो डेट थी वो लगातार तीन बार से आगे एक्सटेंड होती जा रही है। तो आज Film City की उन लोगों के लिए बहुत बड़ी न्यूज़, उनकी उम्मीदें फिर से एक बार जागेंगी कि Film City का कोई न्यूज़ आया है और हमें अब क्या इन्वेस्टमेंट यहाँ पर अब करना चाहिए जल्दी या फिर थोड़ा और समय लेते, उन लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर होगी। तो बात करते हैं साथियों आज की वीडियो ओम प्रोपटेक के साथ चलते हैं, देखते हैं। जैसे कि आपको बैनर पर देखकर समझ में आ रहा होगा कि Film City के निर्माण का रास्ता हुआ साफ। तो साथियों Film City के निर्माण में बहुत सारी दिक्कतें आ रही थी, तो वही कि अब जो निर्माण का कार्य शुरू होगा उसका रास्ता पूरी तरीके से साफ हो चुका है। इस माह तय किया जाएगा लेआउट, और सबसे बड़ी खुशखबरी कि इसी माह में, इसी महीने में इसका लेआउट भी तैयार किया जाएगा। अब आगे नहीं बढ़ेगी Film City की निविदा की तिथि। लगातार तीन बार से जो डेट थी वो एक्सटेंड होती जा रही थी, तो ये आज की जो न्यूज़ है उसमें बिल्कुल फाइनल कर दिया है कि अब जो भी डेट होगी वही फाइनल होगी, उसके बाद कोई भी डेट एक्सटेंड नहीं होगी। Film City के लिए निविदा की अंतिम तिथि 31 मार्च, यानी जो अंतिम तिथि दी है वो दी है 31 मार्च, आगे नहीं बढ़ेगी। दरअसल अब तक सिर्फ एक ही निविदा आई थी, क्योंकि किसी भी टेंडर को ओपन करने के लिए कम से कम तीन कंपनियों की निविदा होना जरूरी है। अभी तक क्या था कि सबसे बड़ी चीज होती है कि तीन कंपनियों का इंटरेस्ट दिखाना जरूरी होता है, पर अभी तक जो आ रही थी, जो भी निविदा आ रही थी वो सिर्फ एक कंपनी की ही आ रही थी। दस हजार करोड़ की परियोजना जो Film City बनने जा रही है उसमें दस हजार करोड़ की परियोजनाओं को भी लागू किया है। जैसे Film City परियोजना दस हजार करोड़ की है, इसे तीन चरणों में विकसित करने की प्लानिंग है। तीन चरण में इसे विकसित किया जा रहा है डिवाइड करके। तो देखते हैं कि पहला 1000 एकड़ में विकसित होने वाली इस परियोजना में 220 एकड़ भूमि कमर्शियल उपयोग के लिए है। शेष बची हुई जो है 780 एकड़ पर Film City निर्माण के लिए पूरा एक ढांचा तैयार किया जाएगा, पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा, जिसके लिए प्राधिकरण ने यमुना अथॉरिटी के सेक्टर 21 में इसके लिए भूमि क्रय की है। सेक्टर 21 में हम लोगों को पता है कि Film City proposed है, तो उसमें 780 एकड़ में तो पूरा Film City का निर्माण होगा, बाकी 220 एकड़ में कमर्शियल यूज के लिए स्पेस दिया जाएगा।
इसी माह तैयार होगा Film City का लेआउट। जैसे हमने पहले भी बताया कि इसी माह में Film City का लेआउट तैयार होगा। Film City का लेआउट इसी माह तैयार किया जाएगा क्योंकि प्राधिकरण के नियोजन विभाग के टीम करीब एक माह से इसके लिए बॉलीवुड नगरी मुंबई में डेरा डाले हुए हैं। फिल्म निर्माण से जुड़े लोगों के सुझाव व उनकी ज़रूरतों का पता लगाकर लेआउट को अंतिम रूप दिया जा रहा है। करीब एक महीने से जो बॉलीवुड के लोग थे वो यहीं वहीं पर थे मुंबई में, एक प्लानिंग कर रहे थे कि किस तरीके से लेआउट को तैयार किया जाएगा। तो पूरी एक प्लानिंग करके पूरा एक लेआउट इसी महीने में तैयार किया जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं जैसे Film City निर्माण के लिए नई पटकथा तैयार, पूरी एक पटकथा को तैयार कर दिया गया है अलग ही रूप में। Film City के लिए निविदा की अंतिम तिथि हमने बता दी है, इकतीस मार्च है। कम निविदा आने पर भी, तीन से कम निविदा आने पर भी प्राधिकरण ने Film City के विकास की रणनीति तैयार कर ली है। अगर तीन से भी कम निविदा आती हैं फिर भी जो Film City के निर्माण है वो भी किया जाएगा, उसको भी प्रोसेस में आगे बढ़ाया जाएगा। पीपी पीपी मॉडल के बजाय Film City में योजना निकालकर सीधे फिल्म निर्माण से जुड़े लोगों को भूखंड आवंटित होंगे। हो क्या रहा है, अगर तीन से लोग कम इंटरेस्टेड दिखाती हैं कंपनियां तो उसमें जो फिल्म निर्माण से जो लोग जुड़े हैं उन्हीं को डायरेक्ट भूखंड आवंटित होंगे। फिल्म निर्माताओं के संपर्क में है। फिल्म निर्माता कैसे बोकेडिया ने भी बुधवार को प्राधिकरण सीईओ से भूमि आवंटन के लिए मुलाकात की। मुख्यमंत्री की घोषणा में शामिल Film City के लिए विकासकर्ता चयन के लिए नवंबर 2021 में निकली निविदा में सिर्फ एक आवेदन मिला था। 2021 में दरअसल Film City का आवेदन निकला था और उस टाइम सिर्फ एक ही निविदा डली थी, एक ही बिड आई थी। आवेदन मिला था, पर शर्तें पूरी ना करने पर वह निरस्त कर दिया। शर्तें पूरी नहीं हुई थी तो उसकी वजह से वो जो एक कंपनी ने भी अपना इंटरेस्ट दिखाया था उसको भी कैंसिल कर दिया था। Film City को पिछले साल अक्टूबर में निविदा निकली थी। इस, इसमें निविदा डालने की तिथि तीन बार बढ़ चुकी है। कंपनियों की मांग पर निविदा व कंसेशन एग्रीमेंट की शर्तों में भी बदलाव हुए हैं, काफी सारे बदलाव, काफी सारी रिलायबिलिटी भी दी इसके बाद माननीय मुख्यमंत्री योगी जी ने और जो प्राधिकरण के सीईओ हैं अरुणवीर सिंह जी ने। जैसे कि 60 साल के जो लाइसेंस का था उसको भी थोड़ा बढ़ा दिया था। उसके बाद OTT over the top, इसकी जो फुल फॉर्म है, आदि की भी अनुमति दी गई। Film City में आंतरिक विकास की प्राथमिकता तय करने में भी छूट दी गई, पर अभी तक कंपनियों ने निविदा नहीं डाली है। शासन स्तर से Film City की नियमित समीक्षा हो रही है। ऐसे में अधिकारियों ने रणनीति में बदलाव किया है। विकासकर्ता चयन को कम से कम तीन तीन निविदा जरूरी है।
अगर इससे कम निविदा मिलती है तो अप्रैल में Film City के लिए भूखंड योजना निकाली जाएगी। अगर तीन निविदा से कम निविदा निकलती हैं तो अप्रैल में भूखंड के लिए प्रॉपर एक योजना निकाली जाएगी। यमुना प्राधिकरण Film City निर्माण से जुड़ी कंपनियां, ओटीटी आदि को भूखंड आवंटित करेगा। उन्हें फिल्म स्टूडियो आदि विकसित करने होंगे, इसके लिए समय तय होगा। आउटडोर लोकेशन विकसित करने को प्राधिकरण एजेंसी चयन करेगा। फिल्म निर्माण के अलावा यहाँ पे जो जो चीज़ें क्रिएट होंगी, जैसे का, जैसे कि amusement park, museum, film training institute, theme park, landscape park, innovation centre, commercial villa आदि के लिए अलग-अलग कंपनियां चयनित होंगी। प्राधिकरण सीईओ डॉक्टर अरुणवीर सिंह ने बताया कि भूखंड योजना की तैयारी शुरू है, कई फिल्म निर्माता इसके लिए रुचि दिखा चुके हैं। आप जैसे कि इसमें देखकर आपको समझ में आ रहा होगा, बॉलीवुड के कई दिग्गज सीईओ से भूखंड के लिए मांग कर चुके हैं। फिल्म निर्माण केसी बोकाड़िया ने प्राधिकरण सीईओ से मुलाकात की। तो अब आपको जैसे कि हमने न्यूज़ भी बताया, और इसमें अगर तीन कंपनियों से कम भी निविदा आती है तब भी अप्रैल में इसके भूखंड के लिए आवन मतलब योजना का पूरा एक चयन किया गया है। तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ है साथियों Film City से जुड़ी हुई, और उन लोगों के लिए भी जिनके plots near by film city आ रहे थे या जिनके जो पॉकेट्स हैं वो नियर Film City हैं, तो उनके लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। बाकी देखो, Film City का प्रभाव सारे ही रेजिडेंशियल सेक्टर्स पे पड़ेगा, चाहे फिर वो सेक्टर 18 हो या सेक्टर 20 हो। बाकी आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, आप हमें क्वेरी कर सकते हैं। नीचे स्क्रीन पर हमारे नंबर मेंशन है, nine eight double zero five double zero seven double zero, eight five one zero eight zero one eight zero one, दोनों ही हमारी कंपनी के नंबर हैं। बाकी जो भी नई अपडेट होती है, जो भी नई न्यूज़ होती है, हम कोशिश करते हैं लगातार आपको वीडियो के माध्यम से वो समझाएं, ताकि जो भी आपके क्वेश्चन है, जो भी आपकी क्वेरी है, वो आसानी से सॉल्व हो सके। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।